आज के टाइम में YouTube पर competition बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है और इस competition के दोर में अगर आप अपने वीडियो पर views की बरसात करना चाहते हैं तो content तो बाद की बात है आपको दो चीजों पर सबसे ज़्यादा ध्यान देना होगा सबसे पहला thumbnail और दूसरा title अगर आपका thumbnail और title attractive है तो लोग आपकी वीडियो पर जरूर क्लिक करेंगे आज मैं आपको ऐसे दो AI टूल बताने वाला हूँ जिनसे आप attractive thumbnail बना पाएंगे और जो अभी तक किसी ने use भी नहीं किये होंगे और दूसरे AI टूल से आप attractive title बना पाएंगे और इन दोनों AI टूल से title और thumbnail बनाने के बाद कोई भी अगर आपकी वीडियो को देखेगा तो क्लिक चरूर करेगा दोस्तों इन दोनों AI टूल को मैं अपने वीडियो पर भी यूज करता हूँ अब मेरी बात ध्यान से सुनो काफी लोग thumbnail को copy करके लगा देते हैं लेकिन दोस्तों इससे आपको बहुत बड़ा नुकसान है अगर आपने किसी के thumbnail को copy करके अपनी वीडियो पर लगा दिया है और जब वो वीडियो आपके audience के सामने पहुँचेगी और उस वीडियो पर जितने views आये हैं जब आपकी वीडियो उन audience के सामने पहुचेगी तो वो आपकी वीडियो पर click नहीं करेंगे क्योंकि उनको लगेगा कि ये वीडियो तो हमने देखा हुआ है तो दोस्तों आप अपना खुद का thumbnail बनाओ और अपना खुद का title बनाओ तो आज मैं आपको इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ कि आप AI की मदद से attractive thumbnail और title कैसे बना सकते हैं और वो भी कुछी click में सबसे पहले दोस्तों हम catchy title create करेंगे और उसके बाद हम thumbnail बनाएंगे तो catchy title के लिए हमें आना है headline AI पर इस website को आपको open कर लेना है और sign up with google करके sign up कर लेना है आप दोस्तों आप आजाएंगे इसके main page पर यहाँ दोस्तों आपको चार option मिलते हैं वीडियो आइडियाज, headline, description, hashtag इन सभी को आप अपने तरीके से यूज कर सकते हैं बट दोस्तों हमारा topic की catchy title कैसे बनाएं उसके लिए आपको ऊपर YouTube select रहने देना है और नीचे headline select कर लेना है What is your content about में अपना topic डाल देना है जैसे मेरा topic है How to create thumbnail and title from AI अब generate पर click कर देना है अब कुछी second में आपको यह 10 ऐसे title बना कर देगा जो आपकी वीडियो के लिए ब्रहमास्त्र साबित होंगे जिसके लिए आपको thumbnail AI पर आना है आपको इसके home page पर आ जाना है और अब generate thumbnail पर click करना है अब आपके सामने एक new page open होगा text में आपको title डाल देना है जैसे मैं यहाँ पर लिखूंगा How to create thumbnail and title from AI और अगर आपके पास कोई pick है जिसको आप thumbnail में add करना चाहते है तो upload उसे यहाँ पर upload पर click करके आप कर सकते हैं कोई another text आप add करना चाहते हैं तो उसको भी आप यहाँ पर add कर सकते हैं अब आपको generate पर click करना है अब जो thumbnail आपको यहाँ पर मिला है वो मुझे इतना खास तो ऐसे लगा नहीं है लेकिन आप इसको modify करके थोड़ा ठीक बना सकते हैं दोस्तो इन दोनों AI टूल में से कौन सा AI टूल सबसे better आपको लगा comment करके जरूर बताए चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो please subscribe कर लिजे मिलता हूं next video में तब तक के लिए जाहें